नमस्कार, आज हम जिस विषय पर चर्चा करेंगे यहाँ पे वह बहुत ही महत्वपूर्ण विषय यह है कि जब paper हम सॉल्व करते हैं तो हमारे पास कभी समय ज़्यादा बच जाता है, कभी कम। फिर भी हम क्वालिफाई हो पाते हैं या नहीं हो पाते, ये डिपेंड करता है कि हमने क्वेश्चन किस स्ट्रेटजी से अटेम्प्ट किए हैं। बात करें अगर क्वेश्चंस की CTET में तो दो paper होते हैं, आपको पता है। लास्ट टाइम चल रहा है इसलिए स्ट्रेटजी हमको अपनानी है। देखिए मैं एक स्ट्रेटजी आपको बता रही हूँ, अगर आपको अच्छी लगे तो आप इसको अडॉप्ट कर सकते हैं, नहीं तो इसको मॉडिफाई करके अपने हिसाब से अडॉप्ट कर सकते हैं। जैसा आपका सब्जेक्ट कमांड हो वैसे आप करिए। याद रखिएगा जब भी CTET की बात करेंगे तो दोनों जो दो paper होते हैं दोनों की अलग अलग स्ट्रेटजीज होती हैं, लेकिन कुछ चीज़ें उसमें कॉमन होती हैं, जैसे लैंग्वेज हुआ, चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी हुआ और मैथमेटिक्स हुआ। तो आपको पता है कि फ़र्स्ट paper में आपको हर चीज़ें कंपलसरी होती हैं और सेकंड paper में आपके पास एक अपना ऑप्शनल सब्जेक्ट होता है। तो अगर आप फ़र्स्ट paper के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, जितने भी बीएड वाले, बीटीसी वाले और जो भी हैं एलिजिबल डीएलएड के, यहाँ पे उन्होंने फ़र्स्ट paper के लिए अप्लाई किया होगा, तो उनको याद रखना कि उनको सॉल्व कैसे करना है। अक्सर क्या होता है कि हम बड़े लंबे क्वेश्चन देख लेते हैं और हमें ये लगता है कि अरे बाप रे, ये तो हमें आ ही नहीं रहा, या शुरू में हम क्वेश्चन देख लेते हैं तो लगता है अरे बाप रे ये तो मैं कर ही नहीं पा रहा हूँ, मैं कैसे पास होऊंगा, मेरा नहीं हो पाएगा। तो क्या होता है कि वो ऐसे क्वेश्चन paper ही बनाते हैं कि हम वहाँ पे घबरा जाएं और जल्दीबाजी में या डर के हम गलत ऑप्शन को अटेम्प्ट करें। जब भी आप क्वेश्चन करना शुरू करिए तो याद रखिएगा सबसे जल्दी प्रश्न जो आप कर सकते हैं, सबसे ज़्यादा एक्यूरेसी से आपको वहीं पहले करना चाहिए। तो याद रखिएगा एनवायरमेंटल स्टडीज़ के जो प्रश्न होंगे, एनवायरमेंटल स्टडीज़ देखिए आपको आ रहा है तो आ रहा है, नहीं आ रहा है तो नहीं आ रहा है। इसमें पंद्रह नंबर का जो प्योर एनवायरनमेंट से जो प्रश्न होगा वो बहुत ही जल्दी आप कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि या तो आपको पता होगा, आपने पढ़ा होगा कहीं, या तो नहीं पढ़ा होगा। शिक्षण आपको नहीं छूना, शिक्षण का पोर्शन आपको बिल्कुल नहीं छूना है। आप सबसे पहले क्या अटेम्प्ट करेंगे, एनवायरमेंटल स्टडीज़ का पंद्रहवा प्रश्न जो प्योर एनवायरनमेंट से आया होगा। अब हमने क्या किया, हमने पंद्रह नंबर एनवायरनमेंट कर लिया, हम्म, तो एटलीस्ट इसमें आठ मिनिमम पाँच छः सात आपके सही होंगे, मैक्सिमम आप बारह तेरह सही कर सकते हैं। और इतना आप श्योर समझिए कि इतना अगर आपने पहले ही मूड फ्रेश रहता है आपका, आपने अटेम्प्ट कर लिया तो फिफ्टी प्लस मतलब सिक्सटी परसेंट तो आप इस पंद्रह नंबर में कर ही लेंगे। तो सिक्सटी तो पूरे में गेन करना है आपको, तो बहुत ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं। फिर आपका जो पंद्रह नंबर यहाँ पे शिक्षण का होगा, अभी उसको नहीं छूना है।
उसका रीज़न मैं बताऊँ। आपने बहुत ही जल्दी से यहाँ पे कर लिया पंद्रह नंबर का, जो आपने देखा आ रहा है तो आ रहा है, नहीं तो आ, नहीं आ रहा है, तो आप उसको जल्दी जल्दी आप बुकलेट पे आ, समझ लीजिए या तो भरिए अगर, तो प्लीज़ जब भी भरिए तो ये देखिए कि एक दो तीन चार जब भी भर रहे हैं, हम्म, तो कभी-कभी बीच का कोई क्वेश्चन कोलैप्स कर जाता है और हम लगातार भर देते हैं उसको। लगातार क्या करते हैं, यहाँ पे भर देते हैं और दो का तीन में भर देते हैं, गोला लगा देते हैं, तीन का चार में, या जल्दी जल्दी में हम दो दूसरे ऑप्शन को तीसरे ऑप्शन में लगा देते हैं। तो ये सारी गलतियाँ हमको नहीं करनी है। वो पंद्रह नंबर आप सिक्योर कर लीजिए, पंद्रह नंबर एनवायरमेंटल स्टडीज़ का जो प्योर एनवायरनमेंट से प्रश्न आएगा। अब जो दूसरा पोर्शन है, तो अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं, हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं, तो आप क्या कर सकते हैं, हिंदी का पंद्रह नंबर भी आप देख सकते हैं। आपको शिक्षण नहीं छूना है। हिंदी का पंद्रह नंबर वो देखेंगे जिनकी हिंदी बहुत मजबूत होगी या प्योर हिंदी के स्टूडेंट होंगे या हिंदी उनका सब्जेक्ट होगा, वो पंद्रह नंबर आपको क्या करना है, पैरा पढ़ना है और उसको सॉल्व करना है, क्योंकि मूड यहाँ फ्रेश रहता है तो ये सिक्योर आपको आता तो रहता ही है। आप उसको जल्दी अगर आ, मतलब ठंडे दिमाग से देखेंगे तो हो सकता है अगर पाँच नंबर का प्रश्न है तो चार आप आराम से उसमें पा जाए। अगर आप इंग्लिश, प्योर इंग्लिश के स्टूडेंट हैं या प्योर संस्कृत के स्टूडेंट हैं, तो लैंग्वेज टू में आपने जो किया होगा या लैंग्वेज वन में भी एक तो आपने एक लैंग्वेज प्रेफर करनी है अपने मन से और एक आपका ऑप्शनल रहता है। तो यहाँ पे क्या होता है कि हमने हमारा जो पर्सनली जो बहुत कमांड जिस लैंग्वेज पे रहेगा उसका पंद्रह नंबर हम कर डालेंगे, ठीक है। अगर आपको इन दोनों में कोई इंटरेस्ट नहीं है लैंग्वेज में और आप प्योर मैथ के स्टूडेंट हैं, तो आप क्या करेंगे, आपको मैथ के स्टूडेंट हैं तो पंद्रह नंबर मैथ करना है, शिक्षण नहीं छूना है अभी भी। देखिए, अगर आप लैंग्वेज के स्टूडेंट हैं, हिंदी के, इंग्लिश के, या आपकी बहुत अच्छी है लैंग्वेज, हिंदी तो भाई हमारी मातृभाषा तो अच्छी होती है, तो आप पंद्रह नंबर वो चूज़ करिए। नहीं तो अगर आप मैथमेटिक्स के स्टूडेंट हैं तो आप पंद्रह नंबर वो चूज़ कर सकते हैं। बाकी अगर मैथ्स पहले सॉल्व करने लगेंगे तो घाँच पाँच करेंगे आप, दिमाग थोड़ा गर्म होगा कि अरे मुझे तो आ ही नहीं रहा, और आप क्या करेंगे, जल्दीबाजी में गलत कर देंगे या ज़्यादा टाइम खा जाएंगे। आप वही मैथ पहले करेगा जो नो जिसकी मैथ पे बहुत कमांड है, जैसे एसएससी वगैरह की तैयारी करते रहते हैं जो उनकी मैथ पे बहुत कमांड होती है, या मैथ के प्योर स्टूडेंट है तो उनकी मैथ पे ज़्यादा कमांड है। तो आपको क्या करना है, यह समझ के या तो लैंग्वेज या तो मैथमेटिक्स यहाँ पे चूज़ करनी है। अच्छा, अब इसका पन अब आगे पीछे करना ही है आपको, लेकिन अगर आपका जो शिक्षण है और साइकोलॉजी अच्छा है आपके मैथ्स और लैंग्वेज से ज़्यादा। तो याद रखिएगा, इसमें आपको समझना है, जब पहले आपने एनवायरनमेंट का पंद्रह नंबर आपने कर दिया, लेकिन चाइल्ड डेवलपमेंट का जो आपका पोर्शन है, चाइल्ड डेवलपमेंट में तीस नंबर में आपका पंद्रह नंबर साइकोलॉजी होगा चाइल्ड डेवलपमेंट, और पंद्रह नंबर होगा शिक्षण का। तो आपको जैसे ही तीस नंबर में पंद्रह नंबर यहाँ पे आ, किया साइकोलॉजी का, उसके जस्ट बाद आप पंद्रह नंबर शिक्षण भी शुरू कर देंगे, तो आपका तीस नंबर यहाँ कंप्लीट। और तीस में तीस नहीं पाएंगे, कंप्लीट तो किया ठंडे दिमाग से। अब देखिए दूसरी चीज़, आप इसी शिक्षण, जब आप शिक्षण शुरू करिए तो आप सारा शिक्षण करेंगे तो इसका भी पंद्रह नंबर करेंगे। यहाँ तो आपने तीस कर ही लिया, यहाँ पहले से पंद्रह कर दिया था, इसका भी शिक्षण करेंगे, इसका भी शिक्षण करेंगे, इसका भी शिक्षण करेंगे। अर्थात अगर सबका शिक्षण और साइकोलॉजी करेंगे तो नब्बे नंबर तो वही है आपका, लेकिन एक साथ करेंगे सारा शिक्षण। क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं कोई ना कोई प्रश्न आपका कोरिलेटेड होता है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, आ, इस प्रकार से करना है। अगर आप मैथ के स्टूडेंट नहीं हैं तो लास्ट में पंद्रह नंबर जो मैथ आया प्योर वो करिए, या आप लैंग्वेज की स्टूडेंट नहीं है तो लास्ट में आप करिए, वो अलग चीज़ है। लेकिन हमें ध्यान रखना है कि जब भी हम साइकोलॉजी का पोर्शन करें तो पंद्रह नंबर जब चाइल्ड डेवलपमेंट का करें, उसी के साथ पंद्रह नंबर शिक्षण, अर्थात तीस नंबर अगर हम यहाँ करें तो वही पंद्रह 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 सारे के ही शिक्षण हम एक साथ करेंगे। उसके बाद जो बचा कुछ आप करेंगे। दूसरी चीज़, ये तो प्योर आपका टोटली आपको बताया गया कि कैसे करना है। दूसरी स्ट्रेटजी जो होती है इसमें कि आपको किन प्रश्नों को सॉल्व करना है, किन को नहीं। जैसे चाइल्ड डेवलपमेंट में आपके कुछ प्रश्न बहुत बड़े से होंगे तो अक्सर आप उसको देख के घबरा जाते हैं, तो आप उसमें चूज़ करिए जो छोटे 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 प्रश्न हैं उनको पहले पढ़ के आप आराम से ठंडे दिमाग से कर लीजिए। फिर जब आपका, आपको हो जाए कि नहीं हमने काफ़ी प्रश्न कर लिया, तो आपके अंदर सिक्योरिटी हो जाती है, तो आप बड़े-बड़े प्रश्न जो हैं आप उनको पढ़ना शुरू करिए। डेफिनेटली वो डिफ़िकल्ट नहीं होते, बस आपको डराने के लिए बड़े कर दिए होते हैं। आपको क्या करना है यहाँ पे, आपको यहाँ पे समझ के उनकी स-, उन, उन्होंने प्रश्नों को जिस प्रकार से साइकोलॉजिकल ढंग से बनाया है उसमें नहीं फंसना है, आपको अपनी स्ट्रैटेजी अपना के उस प्रश्न को सॉल्व करना है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं कि अक्सर क्या करते हैं, एक लाइन से सॉल्व करते हैं तो गड़बड़ हो जाता है। यहाँ पे हमें छोटे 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 जितने प्रश्न हैं, मतलब, अ, जितने भी छोटे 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 आपके प्रश्न हैं वो करने हैं सारे। लेकिन याद रखिएगा जब ये प्रश्न करेगा तो सब सारा शिक्षण एक साथ करेगा, छोटा बड़ा सारा। अब उसके बाद जब आपका टाइम बचे तो आप लंबे लंबे प्रश्न कर सकते हैं। लास्ट में अगर मैथ पे कमांड नहीं है तो लास्ट में आप मैथ कर सकते हैं। अक्सर हम क्या करते हैं, अपना सब्जेक्ट लास्ट में करते हैं, जैसे हिंदी के है तो हिंदी लास्ट में करते हैं तो जल्दीबाजी में गलत कर देते हैं, इंग्लिश के हैं तो इंग्लिश लास्ट में करते हैं तो गलत। अगर यही चीज़ अच्छे समय पे दिमाग जब आपका सही रहे उस समय करें तो अक्सर वो स्कोरिंग दो चार नंबर ज़्यादा हो जाता है। अक्सर हम क्या करते हैं एटी एट पे रुक जाते हैं, एट्टी फाइव पे रुक जाते हैं। तो यही रीज़न होता है हमारा रुकने का कि हमने स्ट्रेटजी नहीं अपनाई होती। तो अगर इस प्रकार से हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो आपका अच्छे से paper क्वालिफाई हो जाएगा। दूसरी चीज़ याद रखिएगा बहुत ही ध्यान से, मैं इसको रिवाइज़ कर देती हूँ कि पहले आप पंद्रह नंबर इन्वायरमेंट करेंगे क्योंकि इसमें कुछ देखना ताकना नहीं, क्योंकि आपको आ रहा तो आ रहा, नहीं तो आ नहीं, ठीक है। फिर आप चाहें तो आपका कोई लैंग्वेज, आपका पर्टिकुलर सब्जेक्ट हो, हिंदी या इंग्लिश बहुत कमांड हो तो आप पंद्रह नंबर उसका प्योर कर सकते हैं, आप मैथमेटिक्स का कमांड हो तो पंद्रह नंबर उसका कर सकते हैं। यहाँ याद रखिएगा जैसे ही आप चाइल्ड डेवलपमेंट कर और पेडागॉजी करेंगे तीस नंबर, सारे का बाकी बचा पंद्रह पंद्रह का शिक्षण पोषण आप एक साथ करेंगे। फिर जो छोटे प्रश्न होंगे, ईजी प्रश्न होंगे, आप पहले कर लेंगे। फिर आप टाइम जब बचा रहेगा बहुत सारा तो हम लंबे लंबे चौड़े चौड़े प्रश्न करेंगे, क्योंकि नंबर एक वो भी देना, नंबर एक छोटा प्रश्न भी देना। अब ऐसा नहीं कि हम बड़ा क्यों छुड़वा रहे हैं, हमें नंबर वही मिलना है, तो इसलिए हम दिमाग लगा कर कर रहे हैं। और आपको याद रखना है कि यहाँ पे वो प्रश्न ध्यान रखना है आपको जिसमें नहीं लिखा हो। ये मोटा और टेढ़ा लिखा रहता है लेकिन फिर भी नहीं दिखता। नहीं वाले प्रश्न दो चार हमेशा गलत हो जाते हैं। दूसरा ध्यान देना है कि गोला भरते वक्त आप जब भी गोला भरें तो आपको याद रहे कि हम गोला किस प्रश्न का किसमें भरें, जैसे एक का एक ही में भरे। भैया एक सेकंड ज़्यादा लगता है, आप एक बार मिला लेना कि आप सही भर रहे हो कि नहीं। ये नहीं कि एक साथ दो तीन चार पाँच लगा रहे हैं, इधर देखते जाओ ना, इधर एक का एक, इधर एक का एक, दो का दो, दो, जस्ट सेकंड का या ज़्यादा से ज़्यादा दो तीन मिनट का आपका फ़र्क आता है। लेकिन अगर आप सही से गोला भरते हैं, अक्सर या आप लोग क्या करते हैं कि गोला दो चार गलत भर देते हैं, वही दो चार नंबर आपका ले डूबता है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, वो आप खुद समझदार हैं, वहाँ पे क्या आपको स्ट्रेटजी अपनानी, किस प्रकार के प्रश्न आने। लेकिन ध्यान रखिएगा व्यवहारिक प्रश्न आएगा, ऑप्शन एनालिसिस करना है। और लगभग कभी-कभी ऐसा भी होता है कि वन टू थ्री फोर सारे ऑप्शन आपके सही होते हैं, तो सबसे नज़दीक वाला ऑप्शन आपको लगाना होता है। या बहुत डिफ़िकल्ट लंबा चौड़ा आपका आंसर दिया होता है, आप उसको लगा देते हैं, जबकि एकदम ईजी से लगने वाला ऑप्शन होता है। या कभी-कभी डिफ़िकल्ट, डिफ़िकल्ट वाला भी आपका आंसर क्या होता है, डिफ़िकल्ट वाला भी सही होता है। बस हमें समझना है कि बालक को ध्यान में रखना है, हमारी शिक्षा नीति को ध्यान में रखना है, कार्यप्रणाली को ध्यान में रखना है, टीचर को एक अभिभावक के रूप में यहाँ पेश करना है, बालक के सर्वांगीण विकास को ध्यान में रखना है, तभी हम अच्छे से यहाँ पे प्रश्नों को सॉल्व कर पाएँ। अब यही स्ट्रेटजी आपको सेकंड paper में भी चूज़ करनी है। आप किसी पर्टिकुलर लैंग्वेज के हैं तो आप लैंग्वेज प्रेफर कर सकते हैं, अगर नहीं है तो भी याद रखिएगा कि हम अगर सोशल स्टडीज़ के हैं, साइंस आर्ट के स्टूडेंट हैं, तो हमें पहले क्या अटेम्प्ट करना है। आर्ट के स्टूडेंट को एकदम सबसे पहले आपको यही अटेम्प्ट करना होता है। इसमें कुछ याद करने वाली चीज़ें भी होती हैं, तो शुरू में माइंड फ्रेश रहता है, तो आप इसको अटेम्प्ट कर लिए। अगर सिक्सटी में आप सिक्स सिक्सटी का सिक्सटी परसेंट अगर आपने गेन कर लिया तो बहुत बड़ी बात है। थर्टी सिक्स नंबर अगर आपने गेन कर लिया तो बहुत बड़ी बात है कि आप इसमें तो क्वालिफाई हो गए। फिर अगर इसमें भी क्या करना है आपको, इसके शिक्षण को जो टीचिंग है ना, इसके शिक्षण को इस, जब इसको करें उसी समय इसका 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 सारे का शिक्षण करना है, ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। फिर आप ध्यान रखिए, अगर मैथ और साइंस के स्टूडेंट है तो जो साइंस का पोर्शन होगा उसमें कुछ चीज़ें बहुत ईजिली आप समझ लेंगे, इसमें टाइम टेकिंग नहीं हो तो आप साइंस सॉल्व कर लीजिए। मैथ की टाइम टेकिंग है तो आप मैथ को समय अच्छे से दीजिएगा बाद में। यहाँ पे हमें लैंग्वेज में भी ध्यान रखना है कि लैंग्वेज का पंद्रह पंद्रह नंबर हम पहले कर लेंगे और जो शिक्षण का पोर्शन है कब करेंगे, जब चाइल्ड डेवलपमेंट करेंगे तभी। अगर आप पहले ही करते हैं इसको तब भी साथ में सारा शिक्षण कर डालिए, बीच में इधर उधर करने की ज़रूरत नहीं है कि एक बार शिक्षण में घुसे, कभी साइकोलॉजी में घुसे, कभी जो है साइंस में घुसे, कभी मैथ में घुसे। तो इस प्रकार से आपको स्ट्रैटेजी अपनानी है। इसमें भी नहीं वाले प्रश्नों को आपको ध्यान में रखना है और बहुत ही बारीकी से सॉल्व करना है और बहुत ही अगर सुंदर ऑप्शन है तो उसको नहीं लगा देना, आपको समझ के लगाना है और सारी चीज़ें रिवाइज़ करनी है। इसी प्रकार आपको अध्ययन करना है। और बहुत सारी ये भी गलतियाँ होती हैं कि फॉर्म जब हम ओ एम आर भरते हैं तो उसमें गलत कर देते हैं नाम वगैरह, तो उसमें भी बाद में फ्रस्ट्रेट हो जाता है बच्चा, जचेगी कि नहीं, तो उसके लिए भी आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। अच्छे से सारी चीज़ें भरिएगा, करिएगा, एग्ज़ाम देने ज़रूर जाइएगा और भरोसा रखिएगा खुद पे और ईश्वर पे। अगर आपके लिए ये सही होगा तो वो अवश्य आपको सफल बनाएंगे। हर चीज़ हम चाहते तो हैं पर हमें मिलती नहीं, पर मैंने ये फील किया कि जब हमें कोई चीज़ नहीं मिलती तो उससे बेटर मिलनी होती है, तो इसलिए बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट होने की ज़रूरत नहीं है। एग्ज़ाम है और ये आपके जो है आपकी क्वालिटीज़ को, आपकी जो क्षमता है उनको नहीं डिफाइन कर सकता। एक, एक क्राइटेरिया है कि आप टीचर बन सकते हैं, नहीं हो सकता है हर कोई अच्छा शिक्षक नहीं बन सकता, किसी और फील्ड में बन सकता है, अच्छा नेता बन सकता है, अच्छा जो है यहाँ पे डॉक्टर बन सकता है, इंजीनियर बन सकता है। तो हमें घबराने की ज़रूरत नहीं है और अच्छे से paper देना है। भगवान करे आप सब सफल हो, क्योंकि इसमें ये तो नहीं है कि आधे लोग ही सफल होंगे, इसमें तो हंड्रेड परसेंट भी रिजल्ट आ सकता है कि हंड्रेड परसेंट लोग अगर सिक्सटी परसेंट अचीव कर लिए नब्बे नंबर तो वो पास हो जाएंगे। तो आप सब सफल हो और सब अच्छे शिक्षक बने और वास्तव में बने। और जिसलिए CTET कराया जा रहा है उस उद्देश्य को मत भूलेगा कि जब भी कहीं अपॉइंट होइए तो इन चीज़ों का जो बड़े बारीकी से आपने पढ़ा, बाल केंद्रित ये वो, तो आप इन चीज़ों को ध्यान में रख के ही अपनी शिक्षा व्यवस्था को आगे बढ़ाएं। इसी के साथ ही आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। पढ़ते रहिए और हमेशा एक शिक्षार्थी को अपने अंदर जगा के रखिए, चाहे आप किसी भी मुकाम पे पहुँचे।